हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA।
अब आप लोग मेरे वीडियोस को अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पर भी देख सकते हैं। इस पर आपको मेरे सभी यूपी टीईटी सीटेट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल जाएंगे, कोर्सेज मिल जाएंगे। उस पर मैं आपके लिए कोर्सेज लाता रहता हूं, तो इसके लिए आपको मुझे फॉलो करना होगा और नीचे दिए लिंक से जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।
दोस्तों, शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए जो एक नया टॉपिक आप लोगों ने देखा होगा जीवन कौशल का, आज हम लोग इस पार्ट के IMPORTANT QUESTIONS को डिस्कस करेंगे। दोस्तों, इसके पहले भी मैं कई पार्ट्स ला चुका हूं, लेकिन 200 प्रश्नों की जो मैं सभी सब्जेक्ट की आपकी सीरीज़ लेकर आ रहा हूं, ये इसका पार्ट 2 है। इसका एक पार्ट मैं पहले ला चुका हूँ जिसमें हम लोगों ने 30 IMPORTANT QUESTIONS को डिस्कस किया था। आज इस पार्ट में भी हम लोग 29 IMPORTANT QUESTIONS को डिस्कस करेंगे और एक एक क्वेश्चन को समझते रहेंगे, आंसर देते रहेंगे। और दोस्तों, आशा करते हैं इसी से आपके ज़्यादातर क्वेश्चन फंसेंगे, तो एक एक क्वेश्चन को समझते रहिएगा, आंसर देते रहिएगा और देखिए किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं। सभी बहुविकल्पी क्वेश्चन, इसलिए अपने आंसर जरूर देते रहें, बाद में मेरे आंसर से मैच करके देखें कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के इस पार्ट को। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। और दोस्तों, आज हमारे इस परिवार में 2 लाख लोग शामिल हो गए, यानी कि 2 लाख सब्सक्राइबर्स हो गए हैं आज हमारे इस चैनल में। तो इसके लिए दोस्तों आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं और इसी प्रकार से सहयोग बनाए रहिए अपना। मैं भी पूरी अपनी तरफ से कोशिश करता रहूँगा कि आपके लिए अधिक से अधिक मटेरियल ला सकूँ, अच्छे से आपकी प्रिपरेशन करा सकूँ। तो इसके लिए मुझे आपकी इसी प्रकार की आगे भी ज़रूरत पड़ती रहेगी, तो इसी प्रकार से जुड़ते रहिए, अधिक से अधिक शेयर करते रहिए। और एक बार फिर से आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, सबसे पहला क्वेश्चन है, रॉबिन्सन के अनुसार परामर्श है दो व्यक्तियों का संपर्क, तीन व्यक्तियों का संपर्क, चार व्यक्तियों का संपर्क या फिर बहुत से व्यक्तियों का संपर्क। तो दोस्तों, रॉबिन्सन एक मनोवैज्ञानिक हुए, इन्होंने परामर्श के बारे में कई चीज़ें बताई हैं, परिभाषा दी है। तो इन्होंने परामर्श के अंतर्गत बताया कि दो व्यक्तियों का संपर्क होना चाहिए, तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। परामर्श दो व्यक्तियों का संपर्क है जिसमें एक को किसी प्रकार की सहायता दी जाती है, यह कथन है मायर्स का, रॉबिन्सन का, बर्नार्ड का या फिर फुलमर का। तो दोस्तों, परामर्श से संबंधित जो परिभाषाएं दी गई हैं उनके अनुसार यह परिभाषा मायर्स की है, जिसमें इन्होंने कहा है कि परामर्श दो व्यक्तियों का संपर्क होता है जिसमें एक को किसी प्रकार की सहायता दी जाती है। दोस्तों, परामर्श अलग से एक पूरा टॉपिक दिया गया आपके जीवन कौशल के अंतर्गत, तो इन चीज़ों को अच्छे से देखते रहिए, इसका भी आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। शिक्षक होने के कारण विद्यालय की पत्रिका में किस विषय पर लेख लिखना चाहेंगे? विद्यालय में तानाशाह प्रधानाचार्य की आवश्यकता, विद्यालय में भाईचारे की भावना का छात्रों में विकास, विद्यालय में वांछित परिवर्तनों पर एक दृष्टि या फिर लेख लिखना पसंद नहीं करेंगे। तो दोस्तों विद्यालय में शिक्षक होने के कारण पत्रिका जब दी जाएगी लेख लिखने के लिए तो उसमें क्या लेख लिखेंगे? हमेशा ऐसा ही लेख लिखा जाएगा जो छात्रों के भविष्य के लिए अच्छा हो, उनके आचरण को बढ़ाए या फिर आपके मन के भावों को, अच्छे भावों को प्रकट करे। तो देखिए दोस्तों बी नंबर ऑप्शन में लिखा गया, यही सबसे सही लग रहा है कि विद्यालय में भाईचारे की भावना का छात्रों में विकास, ये बिल्कुल सही हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। For every child and unite for India slogan निम्नलिखित में से किस संस्था से संबंधित हैं? Red Cross Society, UNESCO, UNICEF या फिर सोसाइटी फॉर चिल्ड्रन प्रोटेक्शन। तो दोस्तों फॉर एवरी चाइल्ड और दूसरा यूनाइट फॉर चिल्ड्रन, ये दोनों स्लोगन किस से संबंधित हैं? तो इसका सी नंबर ऑप्शन है यूनिसेफ। यूनिसेफ एक संस्था जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ के अंतर्गत आती है। और दोस्तों इस संस्था के अंतर्गत जो बाल चाइल्ड लेबर है या बाल मजदूर है, इनके अलावा बालकों की पढ़ाई से संबंधित, इससे संबंधित एक ये अभियान चलाया गया था जिसका स्लोगन है फॉर एवरी चाइल्ड और यूनाइट फॉर इंडिया। तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, यूनिसेफ, याद कर लीजिए आप लोग। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। वयस्क व्यक्ति के शिक्षण प्रशिक्षण के सिद्धांत और तरीकों से संबंधित है पेडागॉजी, एंड्रोगॉजी, एंटोलॉजी या फिर साइकोलॉजी। तो दोस्तों वयस्क व्यक्ति से शिक्षण और प्रशिक्षण के सिद्धांत और तरीके होते हैं, इनसे क्या संबंधित है? देखिए पेडोगॉजी आपने पढ़ी हुई है तो ये क्या होता है, शिक्षा शास्त्र कहलाता है। साइकोलॉजी भी आपने पढ़ी हुई यानी कि मनोविज्ञान, तो ये दोनों तो कट गए बिल्कुल। अब बचा एंटोलॉजी और एंड्रोगॉजी। तो देखिए दोस्तों जो वयस्क व्यक्तियों से संबंधित हो जाती होती है, तो जो वयस्क व्यक्तियों की शिक्षा से संबंधित होती है उसे एंड्रोगॉजी कहा जाता है। इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। मानव मूल्य के प्रकार हैं पाँच, छः, चार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कितने प्रकार होते हैं दोस्तों? इसका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, पाँच प्रकार होते हैं। कौन कौन से होते हैं इनके नाम भी याद रखिए। तो पहला होता है शांति, दूसरा होता है स्नेह, तीसरा होता है सत्य, चौथा होता है अहिंसा और अंत में आता है सही आचरण। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। पुरस्कार का नकारात्मक पक्ष है लालच, ईर्ष्या, द्वेष या उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों देखिए तीनों जो दिए गए हैं ये एक ही के रूप होते हैं और ये पुरस्कार के नकारात्मक पक्ष होते हैं। इससे बालक के अंतर्गत लालच उत्पन्न होने लगता है, आपस में ईर्ष्या के भाव आने लगते हैं और द्वेष उत्पन्न होने लगता है। तो दोस्तों डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो गया। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। दंड किस प्रकार का प्रेरक है? नकारात्मक प्रेरक, सकारात्मक प्रेरक, ए एवं बी दोनों या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों दंड जो होता है ये नकारात्मक प्रेरक के अंतर्गत आता है। दंड जो होता है कैसा प्रेरक होगा? नकारात्मक प्रेरक होता है सदैव के लिए, तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, धर्म विहीन शिक्षा अंततः निरर्थक सिद्ध होती है। ये थोड़ा दोस्तों यहाँ निरर्थक लिखा है और यहाँ सिद्ध लिखा है, निरर्थक सिद्ध होती है। यह किसका कथन है? महात्मा गांधी का, राधा कृष्णन का, जॉन डीवी का, या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों जो धर्मविहीन शिक्षा होती है निरर्थक होती है, कथन है महात्मा गांधी जी का, इन्होंने ही बताया था। इसका आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। एक एक क्वेश्चन का दोस्तों आंसर जरूर देते रहिए। आप लोगों को कोई डाउट हो, कोई चीज़ समझ में ना आ रही हो तो डायरेक्ट आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, आपके सभी डाउट्स को क्लियर कर दिया जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा, दोस्तों यहाँ पर भी करेक्शन है, समझ है, कौन सा समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता है। समानता और अंतर देखने और सादृश्यता स्थापित करने के लिए विद्यार्थियों की सहायता करना। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थियों को एकांकी तथ्यों और प्रक्रियाओं को याद दिलाने के योग्य बनाना। परिघटना या अवधारणाओं को अपने शब्दों में अभिव्यक्त करने के लिए विद्यार्थियों को कहना। या फिर अगला है नियम कैसे काम करता है इसे स्पष्ट करने हेतु उदाहरण उपलब्ध कराने के लिए विद्यार्थियों को पढ़ाना। तो दोस्तों जल्दी से बताइए, अपना आंसर दीजिए, क्या लिखा है इसमें कि समझ के लिए शिक्षण को कौन सा प्रदर्शित नहीं करता है। तो दोस्तों इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बी नंबर ऑप्शन में लिखा है एकांकी तथ्यों और प्रक्रियाओं को याद करने के योग्य बनाना। दोस्तों इसका इससे कोई भी संबंध नहीं है, इसलिए बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं है। तो दोस्तों जो बच्चे आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होते हैं उनके लिए कौन सी सही नहीं है। वे कार्य करते समय उच्च स्तर की ऊर्जा प्रदर्शित करते हैं, वे चुनौती भरे कार्यों को पसंद करते हैं, वे हमेशा सफल होते हैं या फिर उन्हें कार्य करने में आनंद आता है। तो दोस्तों देखिए हमेशा लगा हुआ पहली बात तो इसलिए गलत हो गया, और दूसरी बात देखिए कभी भी इतना ओवर कॉन्फिडेंस नहीं शो करना। इसमें क्या लिखा है, ये हमेशा ही सफल होते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं दोस्तों कि ये सफल ही होंगे। बाकी तीनों जो लिखे हैं वो उनकी आदतों के अनुरूप कार्य लिखे गए हैं। ये सी नंबर जो दिया गया यही आप लोगों को सिलेक्ट करना है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, छोटे शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पठन कठिनाई का नहीं है। दोस्तों छोटे शिक्षार्थियों यानी कि प्राथमिक स्तर की बात की जा रही है और पूछा गया कौन सा पठन कठिनाई का उनके स्तर के अंतर्गत लक्षण नहीं है। शब्दों और विचारों को समझने में कठिनाई, सुसंगत वर्तनी में कठिनाई, वर्ण एवं शब्द पहचानने में कठिनाई, या फिर पवन गति और प्रवाह में कठिनाई। तो दोस्तों जल्दी से तय कौन सा इसका सही हो जाएगा। तो दोस्तों इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, शब्दों और विचारों को समझने में कठिनाई। तो ये छोटे बच्चों की कठिनाई का कारण नहीं होता है, इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं है। दोस्तों ये क्वेश्चन मैं अभी आपको करा चुका हूँ, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो चुका है। निम्नलिखित में से कौन सा सीखने के लिए अधिकतम रूप से अभिप्रेरित करता है? असफलता से बचने के लिए प्रेरणा, बहुत सरल और कठिन लक्ष्यों को चयन करने की प्रवृत्ति, लक्ष्यों को प्राप्त करने की व्यक्तिगत संतुष्ट या फिर बाह्य कारक। तो दोस्तों जो आंतरिक रूप से अधिकतम रूप से प्रेरित करता है वो क्या कारण होता है? दोस्तों सी नंबर ऑप्शन में देखिए लिखा है लक्ष्यों को प्राप्त करने की व्यक्तिगत संतुष्टि। जब तक बालक आंतरिक रूप से व्यक्तिगत रूप से संतुष्ट नहीं होगा या उसके लिए आतुर नहीं होगा तब तक उसको अभिप्रेरित करने से कोई फायदा नहीं, ना ही वो अधिकतम रूप से तब तक अभिप्रेरित हो सकता है। तो दोस्तों अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अभिप्रेरणा की उत्पत्ति होती है आवश्यकता से, समय से, काम से या फिर किसी से नहीं। तो दोस्तों अभिप्रेरणा जो होती है इसकी उस पर इसकी उस इसकी उत्पत्ति किससे होती है? इसकी उत्पत्ति सदैव आवश्यकता से होती है। आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है कहा। तो दोस्तों इससे कैसे संबंधित होगा? तो अभिप्रेरणा जो होती है, प्रेरणा का मतलब क्या होता है कि आंतरिक रूप से उत्तेजित होना, किसी चीज़ के लिए व्याकुल होना। उसी कब कर पाएंगे? जब आपको किसी चीज़ की आवश्यकता होगी। तो ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रेरणा किसी कार्य को शुरू करने, जारी रखने तथा नियमित करने की प्रक्रिया है, ये किसने कहा? गुड ने, स्किनर ने, जॉनसन ने या फिर रूसो ने। तो दोस्तों ये कथन जो है गुड का कथन है। गुड ने क्या कहा था कि प्रेरणा किसी कार्य को शुरू करने, जारी रखने तथा नियमित करने की प्रक्रिया है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, गुड का कथन है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्राणी की क्रिया या व्यवहार के पीछे विद्यमान शक्ति को मनोविज्ञान में क्या कहा जाता है? चिंतन, प्रत्यक्षीकरण, प्रेरणा या फिर संवेग। दोस्तों जो प्राणी की क्रिया या फिर व्यवहार होता है उसके पीछे का विद्यमान जो शक्ति होती है उसे क्या कहा जाता है? इसे दोस्तों प्रेरणा कहा जाता है, यानी कि मोटिवेशन कहा जाता है। जब बालक मोटिवेट होता है तभी तो उसके अंदर कार्य करने की, क्रिया करने या व्यवहार को व्यक्त करने की शक्ति आती है। यही आंतरिक रूप से अभिप्रेरित शक्ति होती है। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही है, जिसे प्रेरणा कहा जाता है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर पर आधारित प्रेरणाएं निम्नलिखित में से किस वर्ग में आती हैं? शारीरिक, मनोवैज्ञानिक, अर्जित या फिर शारीरिक व मनोवैज्ञानिक दोनों। तो देखिए दोस्तों साफ साफ लिखा है मानव शरीर पर आधारित। तो मानव शरीर पर आधारित प्रेरणाएं जो होंगी वो किस वर्ग में आएंगी? सीधी सी बात है शारीरिक के अंतर्गत आएंगी। और जो मनोवैज्ञानिक होंगी, जो मानसिक प्रेरणाएं होंगी वो इसके अंतर्गत आएंगी। और जिन्हें बालक दूसरी जगह से या किसी से सीखता है, अर्जित करता है, किसी को देख कर जो क्रियाएं करता है वो अर्जित के अंतर्गत आती हैं। तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भूख कैसा प्रेरक है? अचेतन, प्राथमिक, अर्जित या फिर द्वितीयक। तो दोस्तों भूख जो होता है ये किस प्रकार के प्रेरक के अंतर्गत आता है? इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, प्राथमिक प्रेरक के अंतर्गत आता है और जन्मजात प्रेरक के अंतर्गत आता है। यानी कि भूख जो होती है प्राथमिक होती है, प्राइमरी रूप से प्रत्येक बालक को, प्रत्येक व्यक्ति को चाहिए ही होती है, तो ये प्राथमिक प्रेरक के अंतर्गत आ जाता है। अब दोस्तों साथ ही साथ एक क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो दोस्तों आज आप लोगों को बताना किन्हीं दो जन्मजात प्रेरकों के नाम बताने, अपने आंसर जरूर अधिक से अधिक संख्या में देते रहें। तो दोस्तों आंसर जरूर देते हैं, जन्मजात प्रेरक कौन कौन से होते हैं उनके नाम बताने हैं आपको। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, उपलब्धि प्रेरक, अचीवमेंट मोटिव कैसा प्रेरक है?
शारीरिक, सामाजिक, मनोवैज्ञानिक या फिर अर्जित। तो दोस्तों उपलब्धि प्रेरक जो होता है, अचीवमेंट जो होता है, ये सामाजिक प्रेरक के अंतर्गत आता है, जो कि समाज से संबंधित होता है, इसलिए सामाजिक प्रेरक के अंतर्गत आता है। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। निम्न में से किस मनोवैज्ञानिक ने प्रेरणा का मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत प्रस्तुत किया था? दोस्तों ये क्वेश्चन मैं आपको लगभग 10 से 15 बार याद करा चुका हूँ, बता चुका हूँ, लेकिन यदि आपसे किसी भी रूप में पूछा जाए, यदि मूल प्रवृत्तियों के सिद्धांत पूछे जा रहे हैं, मूल प्रवृत्ति के बारे में पूछा जा रहा है, तो आप लोग मान के चलिए विलियम मैकडूगल की ही बात हो रही होगी। इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इन्होंने चौदह संवेगों के लिए चौदह मूल प्रवृत्तियां बताई थी, याद रखिए ये चीज़ भी आप लोग। और मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत जो दिया था वो विलियम मैकडूगल ने दिया था। अब इसके बाद अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। यदि छात्र कक्षा में आपसे प्रश्न करते हैं तो आप क्या करेंगे? छात्रों को प्रश्न करने के लिए उत्साहित करेंगे, उनको डांट कर बैठा देंगे, उनको शिक्षण के बाद प्रश्न करने को कहेंगे या फिर प्रश्न के महत्व पर भाषण देंगे। तो दोस्तों इसका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। उन्हें सदैव प्रश्न करने के लिए उत्साहित करेंगे, प्रेरित करेंगे और उनसे खुद तरह तरह के प्रश्न पूछेंगे और उनको जिन प्रश्नों का उत्तर नहीं आ रहा उनके उत्तर देंगे, उन्हें समझाएंगे ताकि वे लोग अधिक से अधिक प्रेरित हो सकें। यही सबसे सूटेबल आंसर रहता है, ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षक को अपने छात्रों के नाम जानने चाहिए, इससे क्या लाभ होगा? छात्र गलत कार्य करने से डरेंगे, छात्र शिक्षक से अधिक संपर्क में आएंगे, छात्र अनुशासित रहेंगे या फिर उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों इसका देखिए डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि तीनों बातें जो लिखी हैं बिल्कुल सही लिखी हैं कि छात्र गलत कार्य नहीं करेंगे क्योंकि उनका नाम याद होगा, छात्र शिक्षक के संपर्क में बने रहेंगे और अनुशासित रहेंगे, तो डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। किसी भी अनुक्रिया की विलुप्ति सबसे कठिन होती है जब सतत पुनर्बलन दिया जाए, आंशिक पुनर्बलन दिया जाए, पहले आंशिक तब सतत पुनर्बलन दिया जाए या फिर उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों जब किसी अनुक्रिया की विलुप्ति सबसे कठिन, यानी कि जब कोई क्रिया ऐसी रट जाती है जो कभी भी भूलना मुश्किल होता है, तो ये कैसे होती है कि इसका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाए, पहले आंशिक तब सतत पुनर्बलन दिया जाए तो ये अनुक्रिया जो होती है विलुप्त से सबसे कठिन हो जाती है, यानी कि कभी भी विलुप्त नहीं होती। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जब एक बच्चा जानने लगता है कि गाय की चार टांगें और एक पूंछ होती है, और उसके बाद जब वह भैंस को देखता है और तब वह भैंस को भी गाय कहकर ही पुकारता है, यह प्रक्रिया उदाहरण है समायोजन का, आत्मसातीकरण का, अनुकूलन का या फिर संतुलन का। तो दोस्तों ये देखिए जीन पियाजे के अंतर्गत मैंने आपको सभी चीज़ें बताई थी, ये उसके अंतर्गत कई इंपॉर्टेंट परिभाषाएं हैं। तो इसमें आपको ये प्रक्रिया बतानी है कि किस प्रक्रिया के अंतर्गत आता है, उसे सिर्फ यही पहचान बताई गई है, अंतर नहीं बताया गया, इस वजह से उस बारे में उसे पूर्ण ज्ञान नहीं है।
और वो सही से नहीं बता पा रहा। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, आत्मसातीकरण कहलाता है, बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। परामर्श को निर्देशन की एक विधि के रूप में जाना जाता है, यह कथन को स्वीकार किया जोन्स ने, मायर्स ने, स्किनर ने या फिर रॉबिन्सन ने। तो दोस्तों ये जॉन्स ने स्वीकार कथन ए नंबर ऑप्शन सही है। जॉन्स ने बताया था कि परामर्श को निर्देशन की एक विधि के रूप में जाना जाता है। याद कर लीजिए, फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपके क्वेश्चंस लगभग IMPORTANT QUESTION मैंने ले लिए हैं और एक एक क्वेश्चन को आपको बता दे रहा हूँ, आप लोग आंसर जरूर देते रहे। और साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपने पिछली वीडियोज़ ना देखी हो तो शिक्षक भर्ती 2019 नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर जाकर आप लोग सभी पिछली वीडियोज़ को देख सकते हैं। मैं डेली आपके लिए दो वीडियोज़ लाता रहता हूं ताकि आपकी अच्छे से प्रिपरेशन अधिक से अधिक संख्या में हो सके। तो दोस्तों इसी प्रकार से जुड़े रहिए, एक एक क्वेश्चन को समझते जरूर रहिए। अब अगला क्वेश्चन है, परामर्श का उद्देश्य है बच्चे को समझना, बच्चे की कमियों का कारण पता लगाना, बच्चे को समायोजन में सहायता प्रदान करना या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों परामर्श का क्या अर्थ हो जाएगा? तीनों ऑप्शन दिए गए परामर्श के उद्देश्य नहीं होते, इसका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, बच्चे को समझना, बच्चे की कमियों का कारण पता करना या फिर समायोजन में सहायता प्रदान करना। और परामर्श बल्कि ये नहीं होती, परामर्श का मतलब होता है सलाह देना, बालक को किसी चीज़ में कोई सलाह देना, उसकी लाइफ से संबंधित, जीवन कौशल से संबंधित सलाह देना, ये सब इसके अंतर्गत आता है, ना कि उसे समझाना या उसकी कमियों का कारण पता करना, ये चीज़ें नहीं परामर्श के अंतर्गत आएंगी। इसके बाद दोस्तों आज का अंतिम क्वेश्चन है, बच्चों की नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग है उन्हें धार्मिक पुस्तकें पढ़ाना, शिक्षण का आदर्श रूप में व्यवहार करना, उनका मूल्य शिक्षा पर मूल्यांकन करना या फिर उन्हें प्रातःकालीन सभा में उपदेश देना। तो दोस्तों जो बच्चों में नैतिकता स्थापित करने के लिए सर्वोत्तम मार्ग होता है वो आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि शिक्षण का आदर्श रूप में व्यवहार करना, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। चाहे यहाँ शिक्षण दिया हो या शिक्षक दिया हो, आपको बी नंबर ऑप्शन ही सिलेक्ट करना। साथ ही साथ दोस्तों बताते चले आपको कि इस, इस प्रकार से सभी वीडियोज़ को शेयर जरूर करते रहें और यहाँ पर आपको लाइक का बटन दिख रहा होगा उसे भी प्रेस करते रहें। तो दोस्तों बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। जो शिक्षण का प्रत्यक्ष प्रभाव होता है वो छात्र के जीवन पर पड़ता है और शिक्षकों की जो गतिविधियां होती हैं उनको ही छात्र अपने जीवन में उतारते हैं, इसलिए शिक्षण का और शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना सबसे जरूरी होता है। इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। दोस्तों ये 29 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए जो कि शिक्षण कौशल से संबंधित हैं। शाम को आपके लिए दोस्तों इंग्लिश के IMPORTANT QUESTIONS की वीडियोस लेकर आएंगे। इसी प्रकार से सभी वीडियोस को देखते रहिए, याद करते रहिए। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ लें और जो क्वेश्चन पूछा उसका आंसर ज़रूर अधिक से अधिक संख्या में दे दें। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें, वीडियो को अधिक से अधिक संख्या में शेयर करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।